हेलो, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल ब्लॉग विथ नीलम में। अभी बज रहे हैं सुबह के सात, संडे का दिन है और मैं आ गई थी किचन में। यहाँ पर मैं बर्तनों को अरेंज कर रही हूँ। छुट्टी का दिन है तो काफ़ी ज़्यादा हड़बड़ी नहीं होती है हमें, पर समय से ना उठें तो हमारा जो काम है काफ़ी देरी हो जाता है। यही है कि स्कूल की छुट्टी है, टिफ़िन नहीं बनाना है, नहीं तो बाकी सारे काम रहते ही हैं। संडे को तो मुझे लगता है और भी ज़्यादा ही काम रहते हैं। मटर भिंगाए थे मैंने रात में, तो वो काफ़ी अच्छे से फूल गए हैं। मैं उसे ही बनाऊंगी आज नाश्ते में। मटर को मैंने तीन से चार टाइम धोकर ही रात में भिगोया था, क्योंकि इन सब में थोड़ी बहुत गंदगी होती है, अच्छे से धुल जाने से अच्छा रहता है। और फिर उसे थाली में निकाल के मैं उसे एक बार चेक कर लूँगी कि इसमें ख़राब मटर नहीं ना है। उसके बाद मैं इसे कुकर में डाल के बॉयल करने के लिए बैठाऊंगी। नमक डाल दूँगी इसमें। इसे तीन से चार सीटी लगाएंगे। मटर जो है कभी-कभी के तो बड़े अच्छे होते हैं, पर कभी-कभी क्या होता है बहुत सख्त रहते हैं, उसे पाँच से छः छः सीटी लगाना पड़ जाता है उबालने के लिए, फिर भी थोड़े-थोड़े सख्त ही रहते हैं। मेरे साथ तो ऐसा ही होता है। छुट्टियाँ चलती हैं तो थोड़ा सा रूटीन चेंज हो जाता है। स्कूल रहने पे मैं साढ़े पाँच बजे तक उठ जाती हूँ। अभी क्रिसमस का वेकेशन चल रहा है, बच्चे अभी सोए हैं, तब तक मैं अपना नाश्ता यहाँ पर बना लूँगी। चाय मैं थोड़ी देर बाद ही बनाती हूँ, क्योंकि मुझे सुबह में थायराइड की दवा लेनी होती है, तो एक घंटे बाद ही मैं चाय पीती हूँ। इनको भी सुबह बाहर जाना होता है, तो इसलिए मैं चाय जो है थोड़ी देर के बाद ही बनाती हूँ। और यहाँ पे मैं जो मटर उबालने के लिए बैठा हूँ उसके लिए प्याज, टमाटर, लहसुन ये सब तैयार करके रख रही हूँ। लहसुन मैं दो तीन दिनों के लिए छील के रख देती हूँ फ्रिज में, ताकि सुबह में काम आसान होता है करने में। धनिया पत्ता भी जब मैं धोती हूँ तो थोड़ा सा ज़्यादा ही धुल लेती हूँ, ताकि सारा दिन का जो काम है उससे हो जाए। और एक डब्बे में मैं रख देती हूँ। धनिया पत्ता सर्दियों में हम लोग थोड़ा ज़्यादा ही यूज़ करते हैं सभी सब्जियों में या चटनियों में। प्याज को मैंने यहाँ पर चॉपर में बिल्कुल बारीक कर लिया है। टमाटर, लहसुन, अदरक, मिर्च का जो मैंने पेस्ट बनाया है, मैं पेस्ट कर कर ही डालती हूँ, क्योंकि बच्चे हैं ना, ऐसे टमाटर मुंह में आते हैं तो वो फेंक देते हैं, और पेस्ट रहता है तो उन्हें कुछ पता नहीं चलता है तो खा लेते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पे चाय बैठा दूँगी।
इनके लिए और अपने लिए भी, ये भी आ चुके थे। तो चाय मैं बना रही हूँ दूध वाली चाय। ऐसे तो हम सुबह में दूध वाली चाय नहीं पीते हैं, पर सर्दियों में मुझे अच्छा लगता है थोड़ा तो मैं बना दे रही हूँ। ऐसे तो सर्दियों में मैं काढ़ा ही ज़्यादा बनाती हूँ सुबह के समय, शाम को बनाती हूँ दूध वाली चाय। दूध वाली चाय अच्छी लगती है पीने में ठंडी के दिनों में, पर मैं एक ही बार पीती हूँ, ज़्यादा नहीं पीती हूँ। आप लोग मेरे चैनल को थोड़ा सपोर्ट करिए। मैंने जो वीडियोस डाले हैं उस पर उतने अच्छे व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग मुझे सपोर्ट करें आगे बढ़ने में, क्योंकि वीडियोस बनाने में काफ़ी ज़्यादा समय लगता है। मुझे भी नहीं पता था, लेकिन मैं अब ये काम कर रही हूँ तो मुझे लग रहा है कि काफ़ी मेहनत है इसमें और काफ़ी समय भी लगता है। जिस काम को हम एक घंटे में करते हैं, अगर वीडियो बनाते हैं तो उसी काम को हमें दो घंटे लग जाते हैं करने में। फ्रेंड्स, आप जिसके भी वीडियो देखते हो या जिसका भी वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ आप उन्हें सपोर्ट ज़रूर करें। यहाँ पर कढ़ाई गर्म होने के बाद इसमें मैंने तेल डाल दिया है। तेल के गर्म होने पर मैं इसमें जीरे और हींग का तड़का लगा रही हूँ। उसके बाद मैं उसमें प्याज डाल दूँगी। प्याज को अच्छे से भुन जाने के बाद मैंने जो टोमेटो और ये अदरक लहसुन का पेस्ट बनाया है वो भी उसमें डाल दूँगी और उसे अच्छे से भून लूँगी। उसके बाद पाँच मिनट के बाद मैं उसमें जो डेली यूज़ वाले मसाले होते हैं वो डालूँगी। हल्दी, लाल मिर्च, धनिया और थोड़ा सा जीरा पाउडर। मसालों को मैंने यहाँ पे अच्छे तरीके से बिल्कुल भून लिया था। उसके बाद मेरी मटर भी बिल्कुल अच्छे से बॉयल हो गई थी। इसके बाद मैं मटा, मटर इसमें डाल दूँगी। मटर डालने के बाद उसे उसमें मिला के अच्छे तरीके से फिर मैं उसमें पानी डाल दूँगी। और ये मटर जो है, मैं इसके साथ रोटी नहीं बनाऊँगी। इसमें टमाटर, प्याज कट करके मैं ऊपर से डालूँगी और नींबू भी निचोड़ दूँगी। हम लोग ऐसे ही पसंद करते हैं इसे। इसमें मैं चटनी वगैरह नहीं डाल रही हूँ कुछ भी। चटनी डालने से तो वो पूरी चाट हो जाएगी, पर ऐसे भी काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि मैंने इसमें सारे मसाले डाल के बनाए हैं। और नींबू डाल दो, ये सब डाल दो तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और सभी को ये पसंद भी आता है। नाश्ता बनने के बाद जो बाकी के काम है मेरे वो सब मैं करूँगी। जो झाड़ू पोछा होता है सभी। सुबह में मैंने किचन में झाड़ू लगा दिया था और जो बाकी जो काम होते हैं वो मैं बाद में करूँगी और जो दोपहर का जो लंच होगा उसके बाद मैं बनाऊँगी।
तो वीडियो मैं यहीं पर एंड करूँगी और वीडियो में थोड़ा कुछ भी अगर अच्छा लगेगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूँगी मैं आप लोगों से एक नए वीडियो में। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.